जननाई एक्सप्रेस के इस प्रोमो में S.R.K दिपिका से पूछ तो रहे हैं कि आखर वो उनके पास क्यों आ जाती है लेकिन जा तो वो दिपिका के पास खुद ही रहे है ऐसा ही हाल है रियल लाइफ में भी S.R.K का क्योंकि S.R.K की ही फिल्म से डेबियू करने वाली दिपिका पर आ गई है इस फिल्म को 100 क्रोस के डेस्टिनेशन पर पहुँचाने की जिम्मदारी यह तीन बना चुकी है तुम मैं बस पीछे कि मेरी भी एक बनवाद हो बस लेकिन S.R.K का ये स्टेटमन्ट सुनके कहीं आपको उनका वो स्टेटमन्ट तो नहीं याद आ रहा जो उन्होंने 100 क्रो क्लब के बारे में exclusively जुम के बूम पर कही थे जी हाँ, नमबस पर बिलीव ना करने वाले S.R.K अब दिपिका के शोल्डर्स पर चन्ने एक्स्प्रेस को 100 क्रोस का मांक छुआनी की रिस्पोंसिबिलिटी डाल रहे है लेकिन अगर आपको लग रहा है that he has changed his mind then hold your horses, listen to what S.R.K. has to say इतना ही नहीं S.R.K ने तो ये भी कहां कि ना वो इसमें बिलीव करते हैं और ना ही दिपिका तो भेर आखर क्यों ये भारी रिस्पोंसिबिलिटी आप बेचारी दिपिका के नाजग कंधों पर डाल रहे हैं शारूग? अब दिपिका के इतने अच्छे करियर ग्राफ को देख कर S.R.K और बोलेंगे भी क्या? वैसे भी इस फिल्म के प्रोमो को देख कर तो ज्यादातर अटेंशन दिपिका पर ही जा रहा है तो सीम्स तो बी दिपिका के शोल्दस पर ये जिल्मदारी ना डालें तो और क्या करें? ओग्राल मांडी कर जूम मुंबारिया